Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हम लोग यूपी police constable का सामान्य जानकारी का प्रैक्टिस सेट 2 कंप्लीट करेंगे, जिसमें हम लोग 38 क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें। चलिए देखते हैं, यहाँ पे पहला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। पहला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, सूर सरोवर रामसर स्थल के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? यह उत्तर प्रदेश के लखीमपुर खीरी जिले में स्थित है। यह एक मानव निर्मित जलाशय है। अब यहाँ पे कूट बताया गया है, केवल फर्स्ट सही है, केवल सेकंड सही है, फर्स्ट और सेकंड दोनों सही है, और डी नंबर दिया गया ना तो फर्स्ट सही है ना ही सेकंड सही है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे केवल सेकंड वाला ऑप्शन सही है इसमें से। यहाँ पे जो दिया गया है, यह एक मानव निर्मित जलाशय है और यह उत्तर प्रदेश के लखीमपुर खीरी जिले में स्थित है। यह बिल्कुल गलत दिया गया है। तो ये कहाँ पे स्थित है? यह मथुरा के पास, मथुरा हाईवे के पास एक जगह है अरसेना। क्या है? अरसेना, वहीं पर यह स्थित है। तो यहाँ पे सेकंड ऑप्शन बिल्कुल ही करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, चंद्रप्रभा वन्य जीव अभ्यारण्य उत्तर प्रदेश का एक प्रमुख वन्य जीव अभ्यारण्य है, निम्नलिखित में से कहाँ पर अवस्थित है? जो चंद्रप्रभा वन्य जीव अभ्यारण्य है यह स्थित है चंदौली जिले में। कहाँ पे? चंदौली जिले में स्थित है उत्तर प्रदेश के। तो यहाँ पे बी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन दिया गया है, उत्तर प्रदेश के भाबर क्षेत्र में निम्नलिखित में से किस प्रकार की मृदा पाई जाती है? उत्तर प्रदेश का जो भाबर क्षेत्र है उसमें जो मृदा पाई जाती है वो पाई जाती है कंकड़ीली व पथरीली टाइप की। तो यहाँ पे सी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया आपसे, उत्तर प्रदेश का कौन क्षेत्र आद्यकल्प की प्राचीनतम शैलों से निर्मित है? आद्यकल्प की प्राचीनतम शैलों से निर्मित क्षेत्र जो है उत्तर प्रदेश में, उसे बोलते हैं बुंदेलखंड। क्या बोलते हैं? बुंदेलखंड। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल में उत्तर प्रदेश का कितना भौगोलिक प्रतिशत है? जो टोटल एरिया है भारत का उसमें से बताना कि उत्तर प्रदेश का परसेंटेज कितना है। तो इसका आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश का जो परसेंटेज वो है seven point three three percent. तो ए ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, हाल ही में ग्लोबल वेल्थ कॉन्फ्रेंस 2023 का आयोजन किस देश में हुआ है? ग्लोबल वेल्थ कॉन्फ्रेंस 2023 का आयोजन हुआ है यूके, यूनाइटेड किंगडम। तो यहाँ पे ए ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा।
उसके बाद अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, इक्कीसवीं सदी की आर्थिक साझेदारी हेतु अटलांटिक घोषणा किन देशों द्वारा की गई थी? तो जो अटलांटिक घोषणा की गई है, ये की गई है यूएसए से, सॉरी यूएसए और यूके के द्वारा। तो यहाँ पे बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। यूएसए मतलब अमेरिका और यूके मतलब जो ब्रिटेन है उसके द्वारा यह घोषणा की गई है। तो यहाँ पे बी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, जून 2023 में भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई का एक उप कार्यालय कहाँ खोला गया? जून 2023 में भारतीय रिजर्व बैंक का उप कार्यालय खोला गया है कोहिमा में। कहाँ पे? कोहिमा में। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया आपसे, 16 महाजनपदों में से किसकी राजधानी तक्षशिला थी? तक्षशिला किसकी राजधानी थी? तो इसका आंसर हो जाएगा गांधार की राजधानी तक्षशिला थी। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, गुजरात में झील वस्तुतः एक कृत्रिम जलाशय है जो मौर्यों के शासन के दौरान बनाई गई थी। अब यहाँ पे उस झील का नाम पूछा गया जो मौर्यों के शासनकाल के दौरान बनाई गई थी और प्रेजेंट टाइम गुजरात में स्थित है। तो इसका आंसर हो जाएगा वह झील थी सुदर्शन झील। कौन सी थी? सुदर्शन झील थी। उसके बाद अगला क्वेश्चन पूछा गया है, पोलो या चौगान खेलते समय निम्नलिखित में से किस सुल्तान की मृत्यु हुई? चौगान या पोलो खेलते समय कुतुबुद्दीन के ऐबक, जो कुतुबुद्दीन ऐबक था उसकी मृत्यु हो गई थी। तो यहाँ पे ए ऑप्शन बिल्कुल ही करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, टीपू सुल्तान के शासनकाल में उनके राज्य मैसूर की राजधानी क्या थी? टीपू सुल्तान के शासनकाल में मैसूर जो राज्य था उनका, उसकी राजधानी थी बेंगलोर। क्या थी राजधानी? बेंगलोर थी। तो ऑप्शन ए यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। सॉरी, यहाँ देखो थोड़ा मिस्टेक हो गई है। तो टीपू सुल्तान के शासनकाल में यहाँ पे पूछा गया है उनके राज्य मैसूर की राजधानी क्या थी? तो टीपू सुल्तान के शासनकाल के दौरान मैसूर की राजधानी थी श्रीरंगपट्टनम। क्या थी? श्रीरंगपट्टनम थी। तो यहाँ पे करेक्ट कर लीजिए इसको, डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, 1919 में निम्नलिखित में से कौन सी घटना नहीं हुई थी? रॉलेट एक्ट पारित किया गया था, बंगाल का विभाजन हुआ था, मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार की घोषणा की गई थी, जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। अब यहाँ पे क्या पूछा गया है कि 1919 में कौन सी घटना नहीं हुई थी? तो इसका आंसर हो जाएगा बंगाल का विभाजन 1919 में नहीं हुआ था, यह हुआ था 1905 में। कब हुआ था? 1905 में लॉर्ड कर्जन ने इसका विभाजन किया था। तो यहाँ पे बी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट, इसमें पूछा गया नहीं हुई थी।
उसके बाद अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, आंदोलन रेड शर्ट के अगुआ कौन थे? आंदोलन जो रेड शर्ट था उसके अगुआ थे खान अब्दुल गफ्फार खान। कौन थे? खान अब्दुल गफ्फार खान। अगला क्वेश्चन पूछा गया, कौन सी पहाड़ी असम में स्थित है? अब यहाँ पे बताना कौन सी पहाड़ी असम में स्थित है, तो इसका आंसर हो जाएगा कार्बी एंगलोंग पहाड़ियाँ जो हैं, कार्बी एंगलोंग पहाड़ियाँ कहाँ पे? असम में स्थित हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, उस दर्रे का नाम बताएँ जिसे उत्तराखंड में तीर्थ यात्रियों द्वारा कैलाश मानसरोवर यात्रा के लिए प्रयोग किया जाता है। कैलाश मानसरोवर यात्रा के लिए जो दर्रे का प्रयोग किया जाता है और जो उत्तराखंड में स्थित है उसको बोलते हैं लिपुलेख दर्रा। क्या बोलते हैं उसको? लिपुलेख दर्रा बोलते हैं। उसके बाद 55 नंबर क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, भारत के लेक डिस्ट्रिक्ट के रूप में जाना जाता है। भारत के लेक डिस्ट्रिक्ट के रूप में जाना जाता है नैनीताल को। किसको? नैनीताल को। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन पूछा गया है, कौन से राज्य में अधिकतम संख्या में आर्किड होते हैं? भारत के कौन से राज्य में अधिकतम संख्या में आर्किड पाए जाते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश में। कहाँ पे? अरुणाचल प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, वह कौन सा अधिनियम था जिसने भारत में सत्ता ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी से ब्रिटिश क्राउन में स्थानांतरित कर दी थी? सत्ता क्या थी? जो सत्ता थी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी से ब्रिटिश क्राउन के हाथ में हो गई थी, किस अधिनियम के द्वारा? यह बताना यहाँ पे, तो इसका आंसर हो जाएगा भारत सरकार अधिनियम। जो भारत सरकार अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन का था उसके द्वारा क्या होता है कि जो सत्ता ब्रिटिश इंडिया के ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी थी उसके हाथ से ब्रिटिश क्राउन के अंतर्गत हो जाती है। तो यहाँ पर डी ऑप्शन बिल्कुल ही करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, भारतीय संविधान का अनुच्छेद। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, भारतीय संविधान का अनुच्छेद इकतीस सी नीति निर्देशक सिद्धांतों को प्रभावी करने के कानूनों का संरक्षण किससे संबंधित है? यह संबंधित है भारतीय नागरिक के मौलिक अधिकार से। तो यहाँ पे ए ऑप्शन बिल्कुल ही करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, निम्नलिखित में से किस राज्य का विधानमंडल द्विसदनीय है? तो इस ऑप्शन के अनुसार जो कर्नाटक है इसका विधानमंडल क्या है? द्विसदनीय है। यहाँ पे विधानसभा भी है और विधान परिषद भी है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन बिल्कुल ही करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया, नीति आयोग के अध्यक्ष कौन है? नीति आयोग का अध्यक्ष कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा नीति आयोग का अध्यक्ष होता है प्रधानमंत्री। तो बी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, संविधान सभा को भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस की धारा द्वारा मान्यता दी गई थी। मतलब भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस की किस धारा द्वारा संविधान सभा को मान्यता दी गई थी? तो इसका आंसर हो जाएगा धारा आठ के फर्स्ट के अंतर्गत। तो यहाँ पे डी ऑप्शन बिल्कुल ही करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, भारत सरकार का कौन सा अधिकारी सदस्य न होते हुए भी भारतीय संसद की कार्यवाही में भाग लेने का अधिकार रखता है? इसका आंसर हो जाएगा कि भारत का जो अटार्नी जनरल होता है ये संसद की कार्रवाई में भाग ले सकता है, लेकिन उसमें क्या कर सकता है, वोटिंग नहीं कर सकता है। तो बी ऑप्शन बिल्कुल ही करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, राज्य की आय जो लोगों द्वारा बिना कानूनी उत्तराधिकार के छोड़ी गई संपत्ति से उत्पन्न होती है कहलाती है, उसे बोला जाता है राजगामित्व। क्या बोलते हैं उसको? राजगामित्व बोलते हैं। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, भारत में कर्मचारी हेतु महंगाई भत्ता तय करने का आधार है। महंगाई भत्ता तय करने का आधार क्या होता है? उपभोक्ता मूल्य सूचकांक होता है। क्या होता है? उपभोक्ता मूल्य सूचकांक के अंतर्गत ही महंगाई भत्ता तय की जाती है। तो यहाँ पे बी ऑप्शन बिल्कुल ही करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा चतुर्थ क्षेत्र के अंतर्गत आता है? तो इसमें चतुर्थ क्षेत्र के अंतर्गत क्या आएगा? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे फिफ्टी फाइव नंबर का जो सूचना प्रौद्योगिकी है ये आए, आज किसके अंतर्गत आएगा? चतुर्थ क्षेत्र के अंतर्गत आएगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, ग्रीन बैंकिंग का क्या अर्थ है? ग्रीन बैंकिंग का मतलब होता है पर्यावरण संरक्षित परियोजनाओं का वित्त पोषण करने वाले बैंक। तो यहाँ पे डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। जो बैंक पर्यावरण संबंधित परियोजनाओं का पोषण करते हैं उनको बोला जाता है ग्रीन बैंकिंग। अगला क्वेश्चन पूछा गया आपसे, एक सुलभ मुद्रा वह है जिसमें अन्य मुद्राओं के सापेक्ष मूल्यों में की अपेक्षा की जाती है। तो यहाँ पे बताना है स्थिरता की जाती है, बढ़ोतरी की जाती है, गतिशीलता या फिर कमी की जाती है। तो इसका आंसर हो जाएगा एक सुलभ मुद्रा वह है जिसमें अन्य मुद्राओं के सापेक्ष मूल्यों में कमी की अपेक्षा की जाती है। तो डी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, यदि भारतीय रिजर्व बैंक नगद रिजर्व अनुपात कम करती है तो क्या परिणाम होगा? तो क्या होगा? ऋण सृजन बढ़ेगा। यदि भारतीय रिजर्व बैंक क्या है, नगद रिजर्व अनुपात कम कर देगी तो ऋण सृजन क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। तो ये ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा यहाँ पे।
अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में हिमायत बेरोजगार युवकों के लिए एक प्रशिक्षण व नियोजन कार्यक्रम है? हिमायत क्या है? बेरोजगार युवकों के लिए एक प्रशिक्षण व नियोजन कार्यक्रम है और किस राज्य से संबंधित है? इसका आंसर हो जाएगा यह संबंधित है जम्मू कश्मीर से। किससे? जम्मू कश्मीर से। अगला क्वेश्चन पूछा गया, प्रथम पंचवर्षीय योजना वर्ष में जारी की गई थी। जो प्रथम पंचवर्षीय योजना है यह जारी की गई थी उन्नीस सौ इक्यावन में। उसके बाद क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, भारत की प्रथम नोबेल पुरस्कार विजेता महिला का नाम बताइए। भारत की प्रथम नोबेल पुरस्कार विजेता महिला कौन थी? वो थी मदर टेरेसा। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, किस क्रिकेट खिलाड़ी के पास सबसे तेज टेस्ट शतक बनाने का रिकॉर्ड है? किसमें पूछा गया टेस्ट में सबसे तेज शतक किसने बनाया था? तो इसका आंसर हो जाएगा ब्रैडन मैकुलम ने। ब्रैडन मैकुलम ने। उसके बाद क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, फ़्लाइट ऑफ़ पिजन पुस्तक के लेखक कौन है? फ़्लाइट ऑफ़ पिजन पुस्तक के लेखक है रस्किन बॉन्ड। कौन है? Ruskin Bond. उसके बाद अगला क्वेश्चन है, म्यांमार की मुद्रा क्या है? म्यांमार की जो मुद्रा है उसे बोला जाता है म्यांमार क्यात। क्या बोलते हैं? म्यांमार क्यात बोलते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, अट्ठारह सौ ईस्वी में विद्युत का एक विश्वसनीय स्रोत प्रदान करने वाले कुछ पहले उपकरणों में से एक पावर बैटरी का आविष्कार किसने किया था? पावर बैटरी का आविष्कार किया था एलेसेंड्रो वोल्टा ने। किसने? एलेसेंड्रो वोल्टा ने।